गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हम रेस्टोरेंट स्टाइल में लोबिया की दाल की रेसिपी लेके आए हैं जो आपको बहुत पसंद आएगी। दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल NeelamfoodMasti में। दोस्तों, हमने एक कटोरी लोबिया की दाल ले ली थी, इसको तीन पानी से वॉश कर लिया था और एक घंटे के लिए भीगने के लिए रख दिया था, जो फूल कर बहुत ज़्यादा हो गई है। दोस्तों, आप दाल को अच्छी तरीके से धुलिएगा, क्योंकि जो मार्केट में आजकल जो दालें आती हैं उनमें केमिकल पाउडर बहुत ही ज़्यादा लगा होता है, इसलिए आप इस दाल को तीन चार पानी से ज़रूर धुलिएगा, क्योंकि ये केमिकल पाउडर हमारे शरीर को नुकसान पहुंचाती हैं। फ्रेंड्स, हमने कुकर को गैस पर रख लिया है। अब इसमें हम दो नापनी सरसों का तेल डाल देंगे। आपको जो तेल पसंद हो वो आप डाल सकते हैं। हमने दो नापनी सरसों का तेल डाल दिया है। तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल भी हमारा गर्म हो चुका है। इसमें एक चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा हमारा चटक चुका है। अब इसमें एक लाल मिर्च डाल देंगे। ये तीखी नहीं है, सिर्फ आप डाल सकते हैं। और दो हमने हरी मिर्च डाल दी हैं। आपको जितना तीखा पसंद हो उसी हिसाब से आप हरी मिर्च डालिएगा। हरी मिर्च भी हमारी भुन चुकी है। अब इसमें लहसुन और प्याज का पेस्ट डाल देंगे और अच्छे से इनको फ्राई कर लेंगे। और इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर और इन मसालों को हम अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक मसाला हमारा जब तक मसाला हमारा तेल ना छोड़ दे तब तक हम इसको फ्राई करते रहेंगे। दोस्तों, हम मसाला हमारा भुन चुका है। अब हम इसमें टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। दो टमाटर हमने लिए थे, इनका पेस्ट बना लिया था। टमाटर को भी हम अच्छी तरीके से भूनेंगे। अगर टमाटर का कच्चापन रह जाता है तो Lobiya ki Daal का टेस्ट अच्छा नहीं लगता है, इसलिए आप टमाटर को अच्छी तरीके से भूनिएगा दोस्तों। और इसमें अब हम डाल देंगे गरम मसाला आधा चम्मच। गरम मसाले से हमारी दाल का स्वाद और भी बढ़ जाएगा। और एक चम्मच नमक, नमक आप अपने स्वाद अनुसार ही डालिएगा। और इन मसालों को हम भून लेंगे। मसाले हमारे अच्छे से भून रहे हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आ रही हो तो कंटिन्यू बने रहिए हमारे चैनल पर और पूरी रेसिपी को देखिएगा। दोस्तों, Lobiya ki Daal बहुत ही अच्छी होती है, पौष्टिक होती है, इसमें प्रोटीन भरपूर मात्रा में पाया जाता है।
दाल को भी हमने डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें डालेंगे हम डेढ़ ग्लास पानी। पानी को भी हम चला देंगे। आप थिक या पतली जैसी भी पसंद करते उसी हिसाब से आप पानी डालिएगा। हमने डेढ़ गिलास पानी डाला है। अब कुकर को हम कर देंगे बंद और तीन सीटी आने तक दाल को पकाएँगे। तीन सीटी हमारी आ चुकी हैं। प्रेशर को हमने निकाल दिया है। अब हम अपनी दाल को खोल के देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, हमारी दाल बनकर तैयार है। कितनी लाजवाब, कितनी सुपर, बहुत ही टेस्टी ये दाल दोस्तों आपके लिए। अब इसको एक बाउल में हम सर्व कर लेंगे। देखिए दोस्तों, कितनी टेस्टी बनी है हमारी दाल लोबिया की, हेल्दी एंड टेस्टी। ये आपको बहुत पसंद आएगी दोस्तों। और कितनी सुंदर लग रही है देखने में, एक एक दाना अलग अलग। सारी दाल को हमने एक बाउल में दोस्तों निकाल लिया है। इसको गार्निश करेंगे हरे धनिए से। दोस्तों, ये दाल आपको बहुत पसंद आएगी। आपके परिवार में बच्चे, बूढ़े सभी लोग इसको बहुत ही पसंद करेंगे। दोस्तों, आप इस दाल को ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको हमारी Lobiya ki Daal की recipe पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों नमस्ते। लेकिन दोस्तों आप बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा, जिससे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही मिल जाए। चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्ते, बाय।